हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आपका अपने परिवार नाथ स्टडी में। मैं रोज आपको दैनिक समसामयिकी लेकर आता हूं और आप मेरे शेर हैं, आप मेरे हीरो हैं। जानते हैं ना, फौज की जब दौड़ होती है, ढाई सौ का, ढाई सौ बंदे रहेंगे तो उसमें पहले पकड़ते हैं कितने, पाँच, चार, पाँच को पकड़ते हैं। और आप दिमाग में बना के चलिए कि मुझको एक सीट से मतलब है, ठीक। देखिए, आपके लिए पहला current affairs है कि हाल ही में केंद्रीय जल आयोग ने बाढ़ की जानकारी के लिए किस मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है, किसने लॉन्च किया है? देखिए, केंद्रीय केंद्रीय जल आयोग, केंद्रीय जल आयोग, केंद्रीय जल आयोग ने लॉन्च किया है क्या? बाढ़ की जानकारी के लिए। क्या बाबू? बाढ़, बाढ़ की जानकारी के लिए, बाढ़ की जानकारी के लिए किस मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है? Flood watch. आपका आंसर क्या है? फ्लड वॉच आंसर है आपका। और देखिए, बाढ़ की यानी सात दिन कहेंगे बाबू, सात दिन पहले आपको जानकारी मिल जाएगा कि जैसे भविष्यवाणी होता है ना, वैसे आपको बता देगा, जानकारी दे देगा कि यहाँ पे बाढ़ आने वाली है, ये स्थितियाँ हैं, आपको सारी नॉलेज इस पे मिल जाएगा। और कौन, किसके द्वारा? केंद्रीय जल आयोग। अच्छा, केंद्रीय जल आयोग की स्थापना कब हुई थी बाबू? दो हज़ार एक में, दो हज़ार एक में। अच्छा, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? हेडक्वार्टर है क्या? नई, नई दिल्ली, दिल्ली, ठीक, नई दिल्ली बाबू। क्या है? नई दिल्ली। अच्छा, बाढ़ की बात है तो आप जानते हैं भारत में सबसे अधिक बाढ़ग्रस्त, बाढ़ग्रस्त राज्य कौन है? अगर कहा जाए तो बाढ़ से, बाढ़ से सबसे अधिक, सबसे अधिक बाढ़ कहाँ आते हैं? सबसे पहले आसाम में। कहाँ पर? आसाम में। उसके बाद क्या है? पश्चिम बंगाल में, पश्चिम। उसके बाद कहाँ है? बिहार में। बिहार में क्या आते हैं? बाढ़ आते हैं सबसे अधिक। और बाढ़ जानते हैं ना, जब जाते करके अधिकतर बरसात के मौसम में बाढ़ आते हैं, क्योंकि नदियां उफान पे आ जाती हैं। तो नदियां उफान पे आती हैं तो सबसे अधिक नदी कौन है जो बाढ़ लाती है? तो सबसे अधिक नदी जो बाढ़ लाती है वो है आपका गंगा बेसिन है। क्या? गंगा बेसिन। कौन सी? गंगा बेसिन। उसके बाद क्या है? ब्रह्म, ब्रह्मपुत्र, ब्रह्मपुत्र नदी है। क्या लाती है ये? बाढ़ लाती हैं। अच्छा, कहा जाता है बिहार की शोक नदी कौन है जो बाढ़ लाती है सबसे अधिक? कोसी है। बिहार की क्या है? बिहार की शोक, शोक नदी कौन है? बिहार की शोक नदी है आपका कोसी। क्या है? कोसी नदी है। और कोसी नदी है आपका। देखिए बाबू, और यहाँ पे अच्छा कह देगा कि ये जो है सुनामी लहर सूचना प्रणाली केंद्र, कह देगा सुनामी लहर, लहर सूचना, सूचना प्रणाली केंद्र, सूचना प्रणाली कहाँ है, इसका हेड क्वार्टर कहाँ है? सुनामी लहर सूचना प्रणाली हेड क्वार्टर कहाँ है आपका? है हैदराबाद। क्या है बाबू? हैदराबाद। हैदराबाद किस नदी के किनारे बसा है? मूसी नदी के किनारे है। ठीक, अच्छा, ऐप फास्टर ऐप किसने लॉन्च किया है? फास्टर ऐप किसका है? देखिए ये है किसका? एससी यानी क्या? सुप्रीम कोर्ट की। किसकी है? सुप्रीम कोर्ट का है, सुप्रीम कोर्ट का। ये फ्लड वॉच आपका लॉन्च किया जल आयोग। सी विजिल ऐप ये कौन क्या है? निर्वाचन आयोग। कौन क्या बाबू? निर्वाचन, निर्वाचन, निर्वाचन आयोग का है। किसका है? निर्वाचन आयोग का है। और ये किसका है? नीति आयोग का है। किसका है? नीति आयोग, आयोग का क्या है? ऐप है। ठीक, और अच्छे से आप नोट भी बनाइए, आपको तेजी से आगे निकलना, आपकी पारी वैकेंसी छोड़ना नहीं है, नोट भी बनाइए और प्लस अच्छे से पढ़िए इसको। आइए बाबू देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन है बाबू आपका, देखिए जब दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में दुती चंद ने किस, कितने साल के लिए खेल से प्रतिबंधित किया गया है? ठीक, कितने साल के लिए बाबू? देखिए जब कोई खिलाड़ी किसी मादक पदार्थ का प्रयोग करता है और उस पे एक होता है अपने देश के लिए राष्ट्रीय स्तर पर नाडा है और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वाडा है। देखिए बाबू आइए देखते हैं, यहाँ पे देखिए दुती चंद को, यहाँ पे दुती चंद को प्रतिबंधित किया गया है कितने साल के लिए बाबू? चार वर्ष के लिए। कितने साल के लिए? चार वर्ष के लिए प्रतिबंधित किया गया है। और दुती चंद का संबंध क्या है? धावक हैं। क्या है? धावक हैं यह। और इन्होंने खेल में अपना मादक पदार्थ का यूज किया था और इसके तरह से उनको प्रतिबंधित कर दिया है। तो प्रतिबंधित कौन किया है? खेल से कौन किया? देखिए बाबू आइए देखते हैं, नाडा। कौन? नाडा। नाडा यानी क्या है? देखिए नाडा का national, national anti doping agency, agency यानी क्या है? नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी यानी राष्ट्रीय, राष्ट्रीय डोपिंग, रा, राष्ट्रीय डोपिंग एजेंसी है आपका। ये क्या करता है? मादक पदार्थों का ये जांच करता है। तो इसकी स्थापना हुई थी बाबू दो हज़ार पाँच में और मुख्यालय क्या है? नई दिल्ली है। क्या है? नई दिल्ली है। ये आपका इन्होंने ही प्रतिबंधित लगा दिया है। और विश्व में कहेंगे हम तो विश्व में क्या होता है? इसका है क्या? वाडा, वाडा, वाडा है। वाडा का है क्या? World, world anti, anti, anti doping, डोपिंग एजेंसी, एजेंसी, ठीक। अच्छा, एजेंसी, इसका मुख्यालय कहाँ है? मॉन्ट्रियल, मॉन्ट्रियल क्या है? मॉन्ट्रियल, मॉन्ट्रियल कहाँ है? कनाडा में, कनाडा में है। क्या ये सब क्या करते हैं कि नेशनल के तौर पे, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय के तौर पर जो खेल होते हैं उसमें जो मादक पदार्थ जो खेल के विरुद्ध काम करते हैं, यानी खेल में पकड़ा जाते हैं डोपिंग, इन इनके तहत उनको खेल में प्रतिबंधित कर दिया जाता है, उनके ऊपर होता है। दो वर्ष का भी कर सकते हैं, चार वर्ष का भी कर सकते हैं। तो इन्होंने कितने वर्ष के लिए किया है? चार वर्ष के लिए। अच्छा, ये कौन है? धावक। अच्छा, कहते हैं उड़न परी कौन है? पीटी उषा। पूछता है क्वेश्चन में, उड़न, उड़न परी कौन है? उड़न परी किसे कहते हैं? पीटी उषा को। पीटी उषा का संबंध किससे है? ये भी धावक से है। मिल्खा सिंह, यानी क्या है देखिए, मिल्खा, मिल्खा सिंह भी किससे संबंधित है? दौड़ से भी। किससे? ये भी धावक है। क्या है? धावक है, ठीक, धावक है। आइए बाबू देखते हैं अपना तीसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन है बाबू, हाल ही में किस राज्य, किस राज्य में भगवान बिरसा मुंडा सड़क योजना चलाया गया है? देखिए, सड़क की जरूरत पड़ती है, ठीक, एक जगह से दूसरे स्थान पर पहुंचने के लिए। लेकिन आप सुन रहे हैं कि बिरसा मुंडा, बिरसा मुंडा कहा जाए तो आदिवासियों के भगवान कहे जाते थे। और बिरसा मुंडा का ही एक नारा था कि रानी का शासन खत्म करो, अपना शासन शुरू करो। ठीक, देखिए इनका था क्या नारा था। बिरसा मुंडा तो रहने वाले हैं कहाँ के? झारखंड के। कहाँ के? झारखंड के, झारखंड के रहने वाले हैं। लेकिन इसका आंसर है आपका क्या, क्वेश्चन फंसाएगा, इसका आंसर है आपका क्या? महाराष्ट्र बाबू। क्या है? महाराष्ट्र है, ठीक। अच्छा, बिरसा मुंडा का एक नारा था कि रानी का शासन, रानी का शासन खत्म करो, और कहते हैं अपना, अपना शासन शुरू करो। और आदिवासियों के कहा जाए तो भगवान के रूप में बिरसा मुंडा रहते थे, ठीक। और इन्होंने आज़ादी के लिए बहुत से संघर्ष किए हैं, अपने जीवन का बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिए हैं, ठीक। झारखंड के रहने वाले हैं, धनबाद का कहता है रहने वाले हैं। और महाराष्ट्र ने क्या किया है, आदिवासियों के क्षेत्र में पहुंच बनाने के लिए क्यों बनाया है? आदि, आदिवासियों के क्षेत्र में, क्षेत्र में पहुंचने के लिए क्या करने के लिए, आदिवासियों की सुविधा के लिए, क्या सुविधा के, के लिए यह बनाया गया है। क्या? भगवान बिरसा मुंडा सड़क योजना लाया जा रहा है वहां पर महाराष्ट्र में। अच्छा, महाराष्ट्र में कहते हैं कि कि जो नक्सलाइट रहते हैं, नक्सलवादी रहते हैं, नक्सलवादियों के लिए एक प्रोजेक्ट लाया गया था, बीआरओ ने लाया था। कौन? बीआरओ ने, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन लाया था। क्या? हीरक प्रोजेक्ट, हीरक प्रोजेक्ट, हीरक प्रोजेक्ट भी लाया गया था। किसके? महाराष्ट्र में लाया गया था नक्सलवादियों के लिए। कौन लाया था? BRO, border road organisation, Hirak project लाया था। अच्छा देखिए, सड़क की बात आई है तो कहते हैं कि स्वर्णिम चतुर्भुज, कहते हैं ना कि स्व स्वर्णिम चतुर्भुज, स्वर्णिम चतुर्भुज किससे संबंधित है? सड़क, यानी क्या? राष्ट्रीय राजमार्ग से कह सकते हैं भी सड़क योजना है। क्या है? सड़क योजना है। क्या? स्वर्णिम चतुर्भुज भी, ठीक। अच्छा, महाराष्ट्र में देखिए, महाराष्ट्र की राजधानी क्या है? महाराष्ट्र की राजधानी है मुंबई। क्या है? मुंबई। मुंबई किस द्वीप पर है? साल्टेट द्वीप पर है। मुंबई साल्टेट द्वीप पर है, ठीक। मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है? भोपाल। भोपाल, भोपाल, भोपाल में क्या है? भारत, भारत भवन है, भारत भवन। उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? लखनऊ। क्या है? लखनऊ। लखनऊ में क्या है? एक चिकनकारी, चिकन, चिकनकारी कला है। चिकनकारी क्या है? कला। कहाँ पर है ये? कहाँ पे? लखनऊ में। झारखंड की राजधानी क्या है? आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा झारखंड की राजधानी, ठीक। देखिए अब बाबू चलते हैं अपने चौथे क्वेश्चन पे। चौथा क्वेश्चन है बाबू कि हाल ही में मैटी केले को जीआई टैग मिला है, यह किस राज्य का है? तो जीआई टैग मतलब होता है जियोग्राफिकल इंडिकेशन, यानी भौगोलिक सांकेतिक। क्या होता है? यानी इसका मतलब क्या होता है? भौगोलिक, भौगोलिक सांकेतिक। अच्छा, भौगोलिक सांकेतिक जीआई टैग अधिनियम यानी एक्ट कब आया था? 1999 में। और देने की शुरुआत यानी शुरुआत, शुरुआत हुई थी कब? 2003 में। लेकिन पहला, पहला जीआई टैग, टैग 2004 में मिला था। किसको मिला था? दार्जिलिंग, दार्जिलिंग, दार्जिलिंग चाय को मिला था। किसको मिला था बाबू? दार्जिलिंग चाय को मिला था। तो मिला है क्या? मैटी केला। केला मिला है किसको? तमिलनाडु को। तमिलनाडु आंसर है इसका क्या? मैटी केला। वहां पे सुनिए बाबू, वहां पर वो भी किस क्षेत्र का है? कन्या, कन्या कुमारी का एक जगह है। केले की बहुत अच्छी वहाँ जलवायु होती है, इसीलिए वहाँ पे केले का, और देखिए बाबू खाने में उसका सुगंध और स्वाद शहद जैसा होता है। देखिए सुगंध क्या, ये मैटी केला जो है इसका सुगंध, सुगंध और स्वाद, स्वाद एकदम जो होता है शहद जैसा होता है। कैसा होता है? शहद जैसा होता है। क्या इसका स्वाद, ठीक है। अच्छा, कहेगा आपसे कि यहीं पे क्वेश्चन पूछ देगा आपसे कि बहुत अच्छा क्वेश्चन बाबू एग्जाम में आया है, राष्ट्रीय केला अनुसंधान केंद्र कहाँ है? कहेगा राष्ट्रीय केला अनुसंधान केंद्र कहाँ है, तो आप इसका आंसर लिख लीजिएगा। इसका आंसर है क्या? त्रिची। क्या है? त्रिची। क्या है? त्रिची। त्रिची कहाँ है? त्रिची बाबू है आपका तिरुचिरापल्ली तमिलनाडु में। कहाँ है? तमिल, तमिलनाडु में है। कहाँ है बाबू? तमिलनाडु में है आपका इसका आंसर क्या है? तमिलनाडु में। अच्छा देखिए, केला में कहते हैं कौन सा रोग होता है? एक विषाणु होता है। कौन? बंची। पूछता है bunchy, bunchy, bunchy top, bunchy top रोग जो होता है वह बंची टाप रोग होता है। किसमें होता है? केले में होता है। बाबू एकदम पूछता है केले में होता है क्या? बंची टाप रोग। अच्छा, केले को पकने के लिए, पकने के लिए, पकने के लिए तापमान कितना होना चाहिए? तो 20 डिग्री सेल्सियस क्या होना चाहिए? तापमान होना चाहिए। क्या करने के लिए? पकने के लिए। किसको? केला को। और अगर केले की बात कर रहे हैं, इसमें देखिए बंची टाप बनाना हो गया। कहता ना एक पनामा, पनामा होता है, एक पनामा केले में होता है, पनामा, पनामा प्लानी कवक, पनामा प्लानी, प्लानी कवक होता है। कवक क्या होता है? एक रोग होता है। तो दो चीज पूछता है, कवक में पूछेगा तो पनामा प्लानी कवक किसमें होता है? केले में होता है। पूछेगा बंची टाप, बंची टाप विषाणु वायरस जो रोग होता है वह किसमें होता है बाबू? मैं वो किसमें होता है? केले का है। ठीक। अच्छा, केले में क्या होता है? देखिए सत्ताईस, सत्ताईस परसेंट, सत्ताईस परसेंट क्या होता है? कार्बो हाई, कार्बोहाइड्रेट होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है। क्या सत्ताईस परसेंट कहते हैं ना, दौड़ने वालों को भैया केला खिलाइए, तो केला खिलाते हैं उससे क्या होता है? तत्काल ऊर्जा आती है, यानी कार्बोहाइड्रेट मिलता है इनको। तो बाबू अच्छे से आपकी लाइफ है, आप अपने जीवन को बेहतर बनाइए और अच्छे से तैयारी करिए, प्लस साथ भी क्या बनाइए, नोट बनाइए, आप अपना जीवन खुद संवारेंगे। ठीक, इतिहास आप ही रचेंगे। अब बाबू देखते हैं पांचवा क्वेश्चन। पांचवा क्वेश्चन है बाबू कि थ्री डी रॉकेट लॉन्च होने जा रहा है, भारत का दुनिया का पहला थ्री डी रॉकेट, और यह नाम है आपका, इसका आंसर दुनिया का पहला थ्री डी रॉकेट लॉन्च करने वाला है कौन? देखिए यहाँ से नाम क्या है उसका? अग्निबाण। आंसर है क्या आपका? अग्निबाण। अच्छा, अग्निबाण ये बन रहा है कहाँ? अग्निकुल कसामस, यानी क्या है अग्निकुल? देखिए अग्निकुल, अग्निकुल कसामस, अग्निकुल कसामस ये जो है चेन्नई में एक क्या है, चेन्नई में है। कहाँ पर है बाबू? चेन्नई में है। ये क्या है? निजी, निजी कहते हैं ना कि अंतरिक्ष में जो प्राइवेट काम करे, निजी कंपनी है, कंपनी है, काम करती है किसकी? अंतरिक्ष के लिए। किसके लिए? अंतरिक्ष के लिए, अंतरिक्ष, अंतरिक्ष के दूसरी निजी कंपनी है। तो कहेगा भारत का पहला निजी कंपनी कौन है अंतरिक्ष में जो काम करता है? कह देगा भारत का, भारत का पहला, पहला स्पेस, स्पेस अंतरिक्ष यानी स्पेस कंपनी, नि, स्पेस निजी कंपनी कौन है? क्या है? निजी, निजी कंपनी, निजी कंपनी का नाम है, उसका नाम स्काई रूट। क्या है? स्काई रूट है। क्या है? स्काई रूट है कहाँ? हैदराबाद में है, हैदराबाद में है। कहाँ है? हैदराबाद में है। क्या यह आपका स्काई रूट। अच्छा, यह किस रॉकेट को लॉन्च किया था? विक्रम, किसको? विक्रम, विक्रम एस को क्या किया था? यह लॉन्च किया था। तो अग्निकुल जो चेन्नई का है और यह लॉन्च किया जाएगा, आपको किया जाएगा श्री, श्री हरि कोटा से क्या किया जाएगा? इसको लॉन्च किया जाएगा। क्या? अग्निबाण। यह क्या है? अग्निबाण जो अग्निकुल का सामस चेन्नई की एक निजी कंपनी जो अंतरिक्ष के लिए क्या करती है, काम करती है। यहीं से श्री हरिकोटा यानी श्री हरिकोटा द्वीप पर ही एक है क्या, उसका नाम है सतीश, क्या? सतीश, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से क्या किया जाएगा? इसको लॉन्च किया जाएगा। क्या? अग्निबाण। अच्छा, कहा जाए भारत का पहला रॉकेट कौन सा था जो लॉन्च किया गया था? तो भारत का पहला रॉकेट जो लॉन्च किया गया था उसका नाम है रोहिणी, रोहिणी 75। क्या? रोहिणी 75 उसका नाम क्या है? भारत का पहला रॉकेट लॉन्च किया गया था। ठीक, अच्छा, कहा जाएगा भारत का पहला उपग्रह, भारत का, भारत का पहला उपग्रह क्या है? आर्य, आर्यभट्ट है, जो उन्नीस सौ चौरासी में क्या किया जा, उन्नीस सौ पचहत्तर में, उन्नीस सौ पचहत्तर में क्या किया था? लॉन्च किया गया था। ठीक, सन में बहुत दिक्कत होगा तो उसको देख लेंगे थोड़ा सा। ठीक, 3 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी है शायद, 3 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी, 3 अप्रैल वो तो गए थे, सॉरी बाबू थोड़ा इसको देख लीजिएगा। आर्यभट्ट भारत का क्या है? पहला उपग्रह है। ठीक, दिमाग से थोड़ा सा कट गया है, सॉरी इसके लिए। देखिए, भारत का पहला उपग्रह का नाम है क्या? आर्यभट्ट।
आर्यभट्ट। और आर्यभट्ट को लॉन्च किया गया था कब? 19 अप्रैल 1975 में क्या किया गया था? लॉन्च किया गया था आर्यभट्ट। तो एक बार देखिए, दुनिया का पहला थ्री डी रॉकेट। अच्छा आप देखिए, क्या जगह भारत का पहला, दुनिया का पहला थ्री डी प्रिंटेड मंदिर कौन है, कहाँ पे है? तो आपका तेलंगाना में है। विश्व पार्वती जी का है, गणेश जी का है, शंकर भगवान का है। कह देगा भारत का पहला सेना का थ्री डी प्रिंटेड घर क्या है? अहमदाबाद है। भारत में पहला पोस्ट ऑफिस डाकघर क्या है? डाकघर है बेंगलुरु में खुला है। कह देगा भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड घर कहाँ पे खुला है? चेन्नई में आईआईटी मद्रास द्वारा खोला गया था। ठीक बाबू, आइए देखते हैं अपना छठा क्वेश्चन। बाबू छठा क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय महासागर सूचना सेवा केंद्र ने नाविकों के लिए किस ऐप को लॉन्च किया है? देखिए ऐप लॉन्च किया जाता है नाविकों के लिए। जानते हैं आप, हमारे देश के नाविक जो अपना ये भारत है, अपना जो ये भारत है, ये जो भारत है अपना ये, यहाँ पे आप देखते हैं कि ये क्या है? अरब। ये क्या है? बंगाल की खाड़ी। ये क्या है? हिंद महासागर। क्या है? हिंद महासागर है। ठीक, तो हमारे नाविक जो जाएंगे वो समुद्र में ही जाएंगे, मछली के लिए पकड़ने के लिए जो जाते हैं उनको सूचना अलर्ट किया जाता है कि आप कभी पाकिस्तान में चले जाते हैं, कभी बांग्लादेश में चले जाते हैं, कभी तूफान आता है। इन चीज़ों से बचने के लिए तो सरकार ने ऐप लॉन्च किया है। कौन? यानी सूचना भारतीय राष्ट्रीय महासागर सूचना सेवा ने तो ऐप को लॉन्च किया है। ऐप का नाम है आपका समुद्र ऐप। क्या नाम है? समुद्र ऐप को क्या किया है? लॉन्च किया है। यह जो है, यह स्थापना किया गया था 1999 में किस मंत्रालय द्वारा? पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय द्वारा। मंत्रालय द्वारा क्या किया गया था? लॉन्च किया गया था। और इसके जो मंत्री हैं कौन हैं? किरेन, किरेन रिजिजू। किरेन रिजिजू इसके क्या है? विज्ञान, पृथ्वी एवं विज्ञान मंत्री हैं। इन्हीं जो है ये लॉन्च किया गया है इसके द्वारा क्या, और इसको स्थापना किया गया था 1999 में किसके द्वारा? पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय द्वारा। ऐप का नाम है समुद्र। तो ये जो है चाहते हैं इन्हीं को, इन्हीं की सुविधा के लिए, किसके? नाविकों के लिए, नाविकों के सुविधा के लिए लॉन्च किया गया। अच्छा, कहेगा महासागर दिवस कब मनाया जाता है? विश्व, कहेगा विश्व महासागर सागर दिवस, विश्व महासागर दिवस आठ जून को, आठ जून को मनाया जाता है। ठीक, अच्छा, ये जो बंगाल की खाड़ी और अरब सागर और हिंद महासागर, ये तीनों को टच करता है कौन? कन्याकुमारी, कन्याकुमारी, कन्याकुमारी। अच्छा, कन्याकुमारी है कहाँ? ये तमिलनाडु में, तमिलनाडु में है ये आपका क्या? कन्याकुमारी। आइए बाबू देखते हैं अपना सातवां क्वेश्चन। सातवां क्वेश्चन है बाबू आपका, नागद्वारी मेले का आयोजन किस जगह किया गया है? ठीक, सावन के महीनों में लगता है। किसमें? सावन के महीने में लगता है। किसमें? सावन में। देखिएगा, सावन के, सावन में हर साल, हर साल लगता है। कहाँ लगेगा? सावन में कहाँ लगेगा? पंचमढ़ी में। कहाँ? पंचमढ़ी। पंचमढ़ी कहाँ है? महा, पंचमढ़ी का सॉरी दोस्त कहाँ है? मध्य प्रदेश में। कहाँ है? मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में लगेगा। पंचगनी कहाँ है? महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में। तो आपका आंसर क्या है? पंचमढ़ी। ठीक, महाराष्ट्र में। शिमला कहाँ है? पर्वती नगर हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में। पहलगाम कहाँ है? जम्मू, जम्मू कश्मीर में है। क्या है? कश्मीर में। अपने यहाँ, अपने यहाँ सावन में क्या होता है? कबड्डी खेलते हैं। अपने भाषा में क्या खेलते हैं? एक खेल और खेल चिक्का खेलते हैं अपने यहाँ। ठीक, अपने यहाँ उत्तर प्रदेश में ये होता है खेल, सावन में कबड्डी होता है। ठीक है ना, अलग अलग खेलों का क्या क्या होता है? आयोजन किया जाता है। और देखिए हर साल सावन के मास में क्या लगेगा? पंचमढ़ी मध्य प्रदेश में लगेगा बाबू। ठीक है, चलिए आज के लिए इतना बाबू, और अपना मेहनत जी जान से करिए और सोच लीजिएगा अब की पारी हमको वर्दी लेना है। जय हिंद।